आ रहे हैं, दिहाड़ी मजदूरी भी नहीं मिलेगी, पूरी तरह से सामने आ रहा है, पूरी तरह से चौपट हो गया, किसान का तेल निकल चुका है। अब कहते हो कि 30-40 परसेंट या 60 परसेंट आप दोगे, हमने लिख लिया, हाँ फसल खराब हुई है दोगे। मैं तो कहता हूँ इन किसानों को 100 परसेंट मिलना चाहिए। आज आपको राजा बनाया है, आप अगर राजा दमदार हो और सोचते हो तो इस किसानों को 100 परसेंट जो बीमा वाली कंपनी इनसे हजारों रुपया वसूल करती है उनसे 100 परसेंट इनको दिलाओ और जो इनको नुकसान हुआ है उन नुकसान की भरपाई कर पाओ आप। सर्दी गई नहीं है, मैंने पिछली रात देखी है, कल की रात मेरी खाजवाला की धरा में थी, बहुत ज़्यादा कड़कदार ठंड है जो रही थी। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत करते हैं। आप सभी को सर्वप्रथम मेरी ओर से राम राम नमस्कार। आप सब कैसे हो? I hope आप सब अच्छे होंगे। अभी टाइम हो चुका है शाम की तीन बज चुकी है और आज का जो video है खाजवाली की पावन धरा से है, बहुत ही शानदार। तो यहाँ आया तो मैंने कहा किसानों के साथ खेते में खेत में जाकर video बनाना चाहिए कि आज के टाइम में हर जगह किसान दुखी है, हर जगह कहीं भी जाओ किसान दुखी है। क्यों दुखी है? क्योंकि किसानों की एक ही उम्मीद होती है फसल, और वही अगर चौपट हो जाती है तो वास्तव में बहुत ही दुखद बात है ये हमारे लिए, क्यों हम भी किसान के बेटे हैं। तो आज हम खाजवाला की पावन धरा से ये video आपके साथ में शेयर करेंगे और आपको बताएंगे कि यहाँ खाजवाला की फसल है जिसमें कितना ज़्यादा नुकसान हुआ है, क्या कुछ है, तो आपको दिखाते हैं। video में कंटिन्यू बने रहे मेरे साथ और देखते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद, कंटिन्यू बने रहो, video को देखते हैं आप। और चलते हैं, सरसों की फसल है और भी गेहूं की फसल है, काफ़ी फसल है यहाँ पे। अब मैं खेत के बीचों बीच मौजूद हूँ और चारों तरफ देखा जाए तो इधर बाजरी की फसल भी है, लेकिन बाजरी है ना वो सामने क्या है, एकदम पूरी तरह से जल चुकी है, पूरी तरह से जल चुकी है। और कणक गेहूं है उसकी फसल में भी कहीं ना कहीं खराबा है। और अगर सरसों की बात करें जो आगत बीजान किया हुआ है उसकी सरसों में तो बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा खराब हो चुकी है, वो भी आपको दिखाएंगे इस video में। तो कंटिन्यू बने रहो मेरे साथ और इस video में सब कुछ दिखाने का प्रयास आपसे। तो दोस्तों अब हम हैं सरसों की खेती में, सरसों की खेत में।
करते हैं।
आप देख रहे हो पीछे बहुत ही शानदार सरसों थी। ये सरसों छः से सात कुंटल बीघे की होने वाली सरसों थी, लेकिन इस सरसों किस प्रकार से ये चौपट हो गई है पूरी तरह से। ये सरसों में दाना था, लेकिन जो ये पिछले दो चार दिनों से इतनी ज़्यादा जो ठंड थी बहुत ही ज़्यादा। अभी भी बात करें तो जो पासत बीजान किया हुआ था, कह सकते हैं कि लेट बीजान हुआ था सरसों का, उस बीजान को भी कहीं ना कहीं नुकसान अभी होने लगा है, क्योंकि रात का दिन था, बहुत ही कड़कदार ठंड रात में भी गिरी थी। और हो सकता है आने वाले दो दिन में अगर इसी प्रकार ठंड गिरती रही तो सौ परसेंट किसानों का तेल निकल जाएगा, सौ परसेंट निकल जाएगा, मैं वादा कर सकता हूँ। और जो कहीं ना कहीं जो बीमा वाली कंपनी है उनको सरकार जगाने का काम नहीं कर रही है, तो मैं उनसे निवेदन करूंगा कि जो आप वहाँ ऑफिस में बैठकर आप अगर तीस परसेंट या चालीस परसेंट खराबा लिखते हो तो आप कहीं ना कहीं इन खेतों में आकर देखो कितना परसेंट आपको खराबा लिखना चाहिए। आपको सौ में से सौ परसेंट खराबा लिखना चाहिए, क्योंकि इनके यहाँ पे रे है, खाद है, ट्रैक्टर चला दो दो तीन तीन बार बीजान किया, उसका खर्चा इनका घर से लग रहा है। अब पता नहीं ये यहाँ पे लगाएंगे, अगर इसके अंदर से ट्रैक्टर चला के इसको नष्ट करे तो भी वो तेल लगेगा।
और उस तेल का पैसा भी लगाना पड़ेगा। और काटे तो इसमें मजदूरी लगेगी, वो भी कहाँ से लेके आए, सामने आता है, कुछ नहीं बनेगा इस सरसों में। मैं आपको अब जो ये पीछे सरसों देख रहे हो, इस सरसों के बीज पूरी तरह से मैं आपको निकाल के दिखाऊंगा कि कैसी है इस सरसों के बीज अंदर है, पूरी तरह से नष्ट हो गई या नहीं है, पूरी तरह से इस video में आपको दिखाऊंगा। और मैं उनको कहना चाहता हूँ कि आपको जो यहाँ के राजा बनते हैं, मान लो आज खाजूवाला से मैं ये पावनधरा से video बना रहा हूँ तो खाजूवाला के राजा हैं और कहीं से हर जगह से कोई राजा बनाते हैं वोट दे दे के चुन चुन के, और उन राजा की धर्म होता है कि प्रजा का रक्षा करना। तो आज अगर आप इसी समय में इन किसानों के साथ खड़े नहीं होंगे, किसानों को भरपूर जो बीमा है, कंपनी है, उनके कहकर इनको अच्छी तरह से वो भरपाई नहीं कर पाओगे तो आपको चुनने का कोई मतलब नहीं बनेगा। और आपको मैं दिखाता हूं कि किस प्रकार से जो फसल खराब हुई है पूरी किस प्रकार से नष्ट हो चुकी है, इस video में पूरा मैं आपको अभी दिखाता हूं। तो दोस्तों ये आपके सामने फसल है, सरसों की फसल है, बहुत अच्छी नजर आती होगी आपको पूरी तरह से। अगर आपको कहे कि ये वजन से गिर चुकी है, इसके अंदर दाना था अच्छा, ठीक है, पकी हुई फसल में इस प्रकार से जो सर्दी गिरी है पूरी तरह से चौपट हो गई, पूरी तरह से नष्ट हो गई, ये फसल झुक चुकी है। लेकिन अब मैं इसके अंदर आपको ये फली है ये तोड़ के आपको बताता हूँ कि किस प्रकार से है जो फसल में खराबा किस प्रकार से हुआ है। ये देखो, ये आपके सामने है, इसमें से मैं दाना निकालता हूँ कि कितना परसेंट, वो लिखते हैं कि तीस चालीस परसेंट है जो तीस चालीस परसेंट है जो खराब हुई है, लेकिन अब आपको पता चलेगा कितनी परसेंट है जो खराब हुआ है। वह ऑफिस में बैठकर लिखने से कुछ नहीं बनेगा, आप जब इन किसानों के साथ में आओगे तब आपको पता चलेगा कि क्या पूरी तरह से इसके अंदर जो दाना है पूरी तरह से चौपट हो चुका है, पूरी तरह से, पूरी तरह से खराब हो चुका है। और ये देखो, इसमें देखो पूरी तरह से कुछ नहीं बचा है, कुछ मैं तो कहता हूँ पिचानवे परसेंट सरसों खराब हो चुकी है। और अब भी इसी प्रकार की सर्दी जो रात में ठंड है जो कड़कती गिर रही है, तो मैं तो उम्मीद नहीं करता कि ये सरसों बच पाएगी, पूरी तरह से चौपट हो चुकी है। और भी आगे मैं चलता हूँ, और भी आगे से आप कहोगे कि एक जगह से दिखाया, और भी चलते हैं आगे और आगे से आपको दिखाने का प्रयास करता हूँ कि कैसी है, क्या स्थिति है। और भी आगे चलते हैं तो काफी आगे से आपको दिखाने का प्रयास करते हैं। सरसों जो पूरी तरह से खराब हुई है, पूरी तरह से। अब यहाँ से आपको दिखाता हूँ, ये सरसों है, चलो इसमें से आपको मैं दिखाता हूँ, ये है, इसमें से अपन निकालते हैं, आपको पता पड़ेगा कि कितना दाना है, कितनी बड़ी ये फली है, लेकिन इसके अंदर कितना क्या कुछ दाना निकलता है देखते हैं। ये देखो, ये देखो, ये है दाने, आपको दिख रहे होंगे किस प्रकार के दाने हैं, पूरी तरह से चौपट है। मैं तो कहना चाहता हूं कि जो भी यहाँ पे राजा है आपको दया करनी चाहिए, क्योंकि किसान लोग आपको चुन चुन करके आगे भेजते, आपको नेता बनाते हैं यार। और अभी आप इसी समय में देखो, किसान इस प्रकार से कहें तो किसान खेती तो करनी नहीं छोड़ेगा, वो तो करेगा क्योंकि इसकी मजबूरी है, लेकिन पूरी तरह से किसान बर्बाद हो जाएगा। आज किसान का तेल निकल चुका है, पूरी तरह से किसान का तेल निकल चुका है। इसके अंदर बहुत ज़्यादा खर्चा लगा है। आज हम खाद बीज की बात करें तो बहुत ज़्यादा महंगे हो चुके हैं, वो यहाँ पे लेके आए हैं। डीजल भी बहुत ज़्यादा महंगा हो गया है कि फसल का भाव अच्छा मिलेगा। और किसानों ने जो केसीसी है उसका ब्याज भरना पड़ेगा। क्या क्या उम्मीद थी कि अब की बार हम केसीसी का ब्याज पूरा भर देंगे, या कोई संज है और है जो घर पे लेके आए कि उसका किस्त है जो हमारी पूरी हो जाएगी, लेकिन अब की बार तो पूरी तरह से सामने आ गए हैं। अब की बार नहीं, ये हो जाता है। और जो बीमा वाली कंपनी है वो हर बार किसानों से हजारों करोड़ों रुपए लूट कर चली जाती है। लेकिन अब किसान के, मैं तो कहता हूं आप अगर 40-50% 60% तक लिखते हो तो पूरी तरह से गलत है। आप यहाँ खेत में आके देखो, इनके सामने आ रहे हैं, 10% भी फसल नहीं बची है, पूरी तरह से खराब हो चुकी है। और केवल सरसों की फसल नहीं है, चने हैं, चने के खेत में चने पूरी तरह से बूंदी चुके हैं, पूरी तरह से खराब हो चुके हैं। गेहूं की फसल है वो भी पूरी तरह से नष्ट होने जा रही है। और ऐसे ही कड़कती ठंड है जो लगातार पड़ रही है। और बीमा वाली कंपनी कह रही है कि आप 24 घंटे या बहत्तर घंटों के अंदर हमें सूचना देवे अगर फसल कहीं खराब होती है तो सूचना देवे। क्या आप तो कॉल ही नहीं उठा रहे हो? बीमा वाली कंपनी का सबसे बड़ा ये मुद्दा है कि वो कॉल नहीं उठा रहे, उनको कॉल कर रहे हैं लेकिन नहीं उठा रहे। अब कब फसल खराब हुई है, लेकिन आके देखना इनके साथ इनका मुआवजा अगर आप लिखाते हो ये तो साठ सत्तर परसेंट दिखाते हो तो भी गलत है, सौ परसेंट मिलना चाहिए, क्योंकि इस प्रकार से अगर होता रहे तो किसान बर्बाद हो जाएगा। और ये मैंने पहले ही कह दिया कि खेती तो करना नहीं छोड़ेंगे क्योंकि इनकी मजबूरी है, जाए तो जाए कहाँ। लेकिन अब इनमें दिहाड़ी किसान खेती करता है तो उसमें कोई ज़्यादा लाभ नहीं होता है कि लाखों करोड़ों कमा लेता है किसान, नहीं, पेट पल जाता है, दिहाड़ी मजदूरी मिल जाती है। लेकिन आज जो आप देख रहे हो तो सामने आ रहे हैं, दिहाड़ी मजदूरी भी नहीं मिलेगी, पूरी तरह से सामने आ रहा है, पूरी तरह से चौपट हो गया, किसान का तेल निकल चुका है। अब कहते हो कि 30-40% या 60% आप दोगे, हमने लिख लिया, हाँ फसल खराब हुई है दोगे। यार ऊंट के मुंह में के जीरे से क्या फायदा होगा भाई, कुछ फायदा नहीं होने वाला। मैं तो कहता हूँ इन किसानों को 100% मिलना चाहिए। आज आपको राजा बनाया है, आप अगर राजा दमदार हो और सोचते हो तो इस किसानों को 100% जो बीमा वाली कंपनी इनसे हजारों रुपया वसूल करती है उनसे 100% इनको दिलाओ, और जो इनको नुकसान हुआ है उन नुकसान की भरपाई कर पाओ आप। मुझे पता है कि भरपाई तो आप नहीं कर पाओगे क्योंकि ये सरसों है, बीघे की 7-8 क्विंटल बीघे की सरसों होने वाली सरसों थी, पूरी तरह क्या इस किसान की उम्मीद थी, लेकिन आज पूरी तरह से नष्ट हो गई है। चलो आगे और भी दिखाने का प्रयास करता हूँ, मेरे साथ बने रहो। और उम्मीद यही करता हूँ कि जो भी किसान साथी देख रहे हो, आप जहां से भी देख रहे हो, अब तक ये सर्दी गई नहीं है। मैंने पिछली रात देखी है, कल की रात मेरी खाजवाला की धरा में थी, बहुत ज़्यादा कड़कदार ठंड है जो रही थी। और अगर आपकी भी इस प्रकार से फसल खराब हुई है, जो पटवारी है या बीमा वाले कोई भी है जो आके गए हैं, आपके लिख के लेके गए हैं साठ परसेंट पचास परसेंट, तो मैं कहता हूँ उससे कुछ नहीं बनेगा। अब किसी ने तीजी या चौथी ले रखी है, ठीक है, दो मरबा जमीन है, वो पूरी तरह से फारा लगा रहे हैं फसल में, पूरी तरह से मेहनत कर रहे हैं इस सर्दी में, और उसको जो तीस या चालीस साठ परसेंट मिलेगा उसमें से उसको क्या पानती है? कुछ नहीं मिलेगा उसको, वो तो चौपट, वो तो रगड़ीज गया पूरी तरह से। तो मैं आपसे यही निवेदन करता हूँ कि आप कमेंट में बताओ कि आप कहाँ कहाँ से देख रहे हो और कहाँ कहाँ से इस प्रकार से फसल है जो खराब हुई है, किस किस चीज़ की फसल खराब हुई है। कमेंट में फोटो भी फसल की आप मेरे साथ शेयर करो। और मैं कोशिश करता हूँ कि जो भी मेरी आवाज़ जहाँ तक जा रही है और जो भी राजा, हर जिले के राजा होते हैं, हर तहसील के राजा होते हैं बनाए हुए चुने हुए, उन राजा से उम्मीद करता हूं कि आप किसानों को फुल सपोर्ट करोगे, सहयोग करोगे। आज का दिन है, अगर आपने आज के दिन किसानों का साथ नहीं दिया तो उम्मीद किसान नहीं रखेंगे कि आपसे कि आप साथ दे पाओगे। तो यही उम्मीद करता हूं। अब ये कर्जा हो जाएगा, फिर चुनाव आएगा, कहेंगे कि हम कर्जा माफ करेंगे, कर्जा माफ करेंगे, किसान फिर भोलापे में अपने को वोट दे देगा। मैं तो कहता हूं कि अगर आपके साथ में आज सरकार नहीं है तो आने वाले समय में भाई साहब वोट किसी को मत दो, किसी को मत चुनो, आप हो वैसे ही आगे वाले को रखो, वोट घर पे ही रखो, किसी को देने की जरूरत ही नहीं है। अगर यार वोट हम दे रहे हैं कि हमारे समय में वो व्यक्ति इसलिए चुनते हैं कि वो हमारे काम आए, जो भी कंपनी हमसे पैसा वसूल करती है तो वो पैसा हमें कहीं नुकसान हुए तो दिलाएं, लेकिन नहीं दिलाओगे तो भाई साहब आपको किसान नहीं चुनेगा बार बार। और किसान की उम्मीद यहीं पर थी और किसान यहाँ पे दबेगा नहीं। अगर आपको यहाँ पे सौ परसेंट नहीं दिलाओगे तो किसान इन सड़कों पे भूख हड़ताल करेगा। और मैं किसान का बेटा हूँ, कोई और नहीं हूँ, मैं भी इनके साथ रहूँगा और आप भरपाई करें। और मैं तो ये निवेदन करता हूँ कि आप भी किसान साथियों से निवेदन करता हूँ, इस video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, आपके राजा तक पहुँचा दो और राजा के कानों में, राजा के आंखों में ये फसल की जो फोटो है, ये video है, उनके साथ में नजर आए। बहुत बहुत धन्यवाद। आप अपना Santosh Sathi यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पे यूं ही प्यार बनाए रखें। मिलते हैं जल्दी नई video के साथ। बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।
अच्छी दिख रही है लेकिन इसमें कुछ नहीं बचा है। अच्छी दिख दिख रही है लेकिन बचा कुछ नहीं है इसके अंदर। जब आकर आप देखोगे तो आपको पता चलेगा कि इस फसल के अंदर क्या है। अब आपको बहुत अच्छी दिख रही होगी कि ये फसल पूरी तरह से झुक गई, पूरी तरह से झुक गई है, लेकिन इस फसल में दाना नहीं है, बिल्कुल भी दाना नहीं है। इस फसल में पूरी तरह से नष्ट हो चुकी है और दिखने में बहुत अच्छी दिखती है। आप हमारे जैसे video वाले video बनाते हैं, आप ऑफिस में बैठकर लिख लेते हो कि तीस परसेंट साठ परसेंट खराबा हो चुका है, लिख दो, लेकिन ऐसे नहीं है, ये सौ परसेंट खराब हो चुकी है जो आपको सामने फसल दिख रही है। आप आके चेक करो, देखो खेतों में किस प्रकार से फसल है जो खराब हुई है। और video को शेयर जरूर करें कि हर व्यक्ति तक ये पहुंच सके। और आप कमेंट में जरूर बताएं कहां से देख रहे हो और आपके भी इस प्रकार से नुकसान हुआ है या नहीं हुआ है। बहुत बहुत धन्यवाद, देखते रहो कंटिन्यू।
तो दोस्तों अब मैं उस जगह से दूसरे खेत में आया हूँ। एक बार चारों साइड दृश्य दिखाएं। मैं दूसरे साइड में आया हूँ, दूसरे खेत में आया हूँ। इस खेत के आपको हालात और दिखा देता हूँ। ये आप सामने देख रहे हो किसान की फसल पूरी तरह से जल चुकी है, पूरी तरह से राख हो चुकी है। अब मैं आपको इनकी फली है जो निकाल कर हाथों में दिखा देता हूँ कि किस प्रकार से किस प्रकार से है, इसके अंदर दाने है या नहीं है। ये फली है, आप देख रहे हो, इसके अंदर आपको मैं दिखाता हूँ क्या है क्या नहीं निकलता है। आ, ये देखो भाई साहब, ये है, ये सरसों है, ये देखो दिख रहा है क्या भाई साहब? कैमरामैन से कहूंगा अच्छी तरह दिख रहा है क्या? ये, ये सरसों है, ये सरसों है किसानों के खेत में। देख लेना जो 30%, 60%, 70% जो लिखने वाले हैं ना, देख लेना अच्छी तरह से, उन तक ये video पहुंचा देना। किसानों के खेत में ये फसल है, इसमें से तेल निकलेगा, देख लो इसमें से तेल निकलेगा। ये है तेल वाली फसल भाई साहब। देख लिया आपने, इस video को शेयर कर दो। मैं खेत दूसरे खेत में आया तो मैंने कहा थोड़ा सा दूसरे खेत का भी अपडेट आपके साथ में देना चाहिए था, वो भी दे दिया।
ब्यौरा ले रहे हैं।
लेकिन ठीक है, जो आप देख रही हो सामने वही है, शेयर करते रहना। और आपकी क्या राय है, क्या कुछ कहना चाहते हो? ज़्यादातर लोग मुझे किसान ही देख रहे हैं, मुझे पता है, मैं भी किसान से जुड़ा हुआ हूँ, मेरे मीडिया वाले मुझे देखते हैं, वो भी किसान हैं। कमेंट में अपनी अपनी राय देते रहना और video को शेयर करते रहना, और भी देखने के लिए मेरे पेज को फॉलो करना। बहुत बहुत आभार।